चीन और रूस एक बार फिर फिलिस्तीन की हिमायत में उतर चुके हैं। israel और अमेरिका की बड़ी साजिश का चीन और रूस ने पर्दाफाश कर दिया है और इस बार पूरा अरब भी अमेरिका के दोगलेपन को समझ चुका है कि किस तरह वो israel के साथ मिलकर दुनिया के सामने बड़ा खेल खेल रहा है। unitednationssecuritycouncil में अमेरिका की तरफ से gaza के लिए पेश की गई तजवीज पर रूस और चीन ने वीटो करके अमेरिका का खेल बिगाड़ दिया है। UNSC में अमेरिका की पेश की गई तजवीज को रूस और चीन ने यह कहते हुए वीटो कर दिया कि अमेरिका ने अपने ड्राफ्ट में सीज फायर की डिमांड करने के बजाय सीज फायर के लिए जरूरत की बात कही। ये अमेरिका का डबल स्टैंडर्ड है कि एक तरफ वो दुनिया को दिखा रहा है कि वो israel पर पूरा दबाव बना रहा है, लेकिन जिस तरह से UNSC में कल अमेरिका ने जो तजवीज पेश करी उससे तो साफ जाहिर होता है कि यूएस ने एक भद्दा मजाक किया है। जंगबंदी की जरूरत पर जोर देने वाली तजवीज पेश करके अमेरिका ने कोई नई बात तो नहीं की, ये तो पूरी दुनिया ही बोल रही है कि जंगबंदी की जरूरत है। अमेरिका का UNSC में ऐसी तजवीज पेश करना ये जाहिर करता है कि वो और israel आपस में मिलकर इंसानियत के साथ खतरनाक खूनी खेल खेल रहे हैं। कमाल ये है कि पूरा अरब अमेरिका के इस खेल को भांप नहीं पाया। तजवीज के लिए उसकी तब तक हिमायत कर रहा था जब तक रूस और चीन ने वीटो करके ये नहीं वाजे कर दिया कि इस ड्राफ्ट में अमेरिका ने सिर्फ जंगबंदी की जरूरत की बात कही है, जबकि अमेरिका को अपने ड्राफ्ट में सीज फायर की डिमांड करनी चाहिए थी। इसके बाद अरब देशों ने भी इस बात पर रूस और चीन की हिमायत की। आखिर में फैसला ये हुआ कि पीर से पहले UNSC में एक और ड्राफ्ट पेश किया जाए जिसमें gaza में सीज फायर की डिमांड रखी जाएगी। बता दें, जुमे को UNSC में रखे गए ड्राफ्ट के हक में ग्यारह वोट पड़े, जिसमें रूस, चीन और अल्जीरिया ने इसके खिलाफ वोट किया। मॉस्को ने वॉशिंगटन पर मुनाफिकाना तमाशा करने का इल्जाम लगाया जो israel पर दबाव नहीं डालता। UN में रूस के सफीर वासिली नेमेंजिया ने कहा कि
Представитель Соединенных Штатов одним глазом заявляет, что Вашингтон наконец начинает осознавать необходимость.
ड्राफ्ट में जंगबंदी के लिए कोई डिमांड नहीं थी और अमेरिका जानबूझकर पूरी दुनिया को गुमराह करने की कोशिश कर रहा है।
वहीं UN में चीन के नुमाइंदे झांग जुन ने कहा कि
仍然 含混其辞，没有要求 立即停火，甚至没 有给出短 期内实现。
अमेरिका ने बड़ी चालाकी से अपने ड्राफ्ट में सबसे मरकजी मसले यानी फौरी जंगबंदी की मांग को ही नज़रअंदाज कर दिया।
चीन और रूस के अलावा अरब रियासतों ने भी यूएस की पेश करदा तजवीज की मजम्मत की है। UNSC में अमेरिका की वाहियात हरकत के बाद अब फिर से एक नए और मजबूत ड्राफ्ट पर काम किया जा रहा है, जिसमें gaza में माह रमजान में फौरी जंगबंदी की मांग की जाएगी और उसके बाद एक मुकम्मल जंगबंदी की तरफ जाया जाएगा। UNSC में ये ड्राफ्ट वोटिंग के लिए आज पेश होने वाला था, लेकिन अभी ड्राफ्ट पर मजीद बातचीत के लिए फिलहाल इसे मुलतवी कर दिया गया है। अब UNSC में इस नए और मजबूत ड्राफ्ट पर पीर को वोटिंग की जाएगी। बता दें कि काउंसिल के दस नॉन परमानेंट मेंबर्स में से आठ इस ड्राफ्ट पर काम कर रहे हैं। इस ड्राफ्ट में फौरी और बिना किसी शर्त के हमास की कैद से सारे कैदियों की रिहाई और gaza में इंसानी इमदाद दाखिल होने के लिए तमाम रुकावटों को खत्म करना शामिल होगा।
आपको ये भी बता दें कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में इससे पहले भी israel के खिलाफ कई ड्राफ्ट पेश किए जा चुके हैं, जिसको तीन बार अमेरिका ने वीटो करके israel को बचा लिया। कई बार israel के खिलाफ ड्राफ्ट लाने के बाद भी अब तक israel ने gaza में अपनी कार्रवाई नहीं रोकी। यहां तक कि दुनिया की सबसे बड़ी अदालत में भी israel पर जेनोसाइड का मुकदमा चल रहा है और आलमी अदालत भी israel को वार्निंग दे चुकी है। लेकिन इन सब बातों की परवाह किए बगैर अब तक ना तो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल या आलमी अदालत israel के खिलाफ कोई सख्त कार्रवाई कर सकी है। तो इससे ये साफ वाज़ेह होता है कि कहीं ना कहीं ये सब दुनिया के सामने खेल और दिखावा चल रहा है, जिसको सामने रखकर अमेरिका और israel फिलिस्तीन में धीरे धीरे तमाम जमीन पर कब्जा करते जा रहे हैं और अब रफा पर कब्जा करने को बेताब हैं। मध्य प्रदेश की कबीलाई अक्सरियती जिले धार में मुतनाज़ कमाल मौला मस्जिद अहाते का एएसआई के जरिए किया जा रहा सर्वे आज भी जारी रहा। आज सुबह एएसआई की एक टीम मुतनाज़ अहाते में पहुंची, जहां एएसआई टीम के साथ पुलिस और मकामी इंतजामिया के सीनियर अफसर भी मौजूद रहे। तो मध्य प्रदेश हाईकोर्ट के हुक्म के बाद सबसे पहले ये कवायद जुम्मे को शुरू हुई। चश्मदीद ने बताया कि मौके पर भारी पुलिस बल तैनात की गई है। हिंदू पार्टी के वकील भी भोजशाला परिसर पहुंचे। कोर्ट में पार्टियों में से एक कमाल मौला मस्जिद कल्याण सोसाइटी के सदर अब्दुल समद ने सहाफियों से कहा कि उन्होंने इस अमल में हिस्सा नहीं लिया क्योंकि वो सेहतमंद नहीं थे और उन्हें देर से इत्तला मिली। उन्होंने कहा, हम हाईकोर्ट के फैसले की इज्जत करते हैं। अगर आइन के दायरे में और हाईकोर्ट के हुक्म का पालन करते हुए सर्वे कराया जाए तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसमें नए मुद्दे पैदा हो रहे हैं, जैसे साल 2004 में खंबे रखे गए हैं। समद ने आगे कहा, muslim बिरादरी ने भी खंभों पर ऐतराज जताया और दरख्वास्त भी दी। एहतजाज के बावजूद खंबे अंदर ही रहे और उन्हें हटाया नहीं गया। वो उसे सर्वे में शामिल करना चाहते हैं। बाद में एक मुजस्समा कायम किया गया, इसलिए हम नए सर्वे का एहतजाज कर रहे हैं। राजस्थान के जयपुर और इसके आसपास के इलाकों में गुलाल गोटा बनाया जा रहा है। जयपुर में गुलाल गोटा खासकर muslim खानदान बनाता है। इन दिनों रमजान चल रहे हैं, ऐसे में कई muslim खानदान रोजा रहकर गुलाल बना रहे हैं। इसी महीने 25 मार्च को होली है, ऐसे में यहाँ गुलाल गोटा की खूब डिमांड है। शाही खानदान गुलाल गोटा से होली खेलना काफी पसंद करते हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक वहां रहने वाली मरियम नाम की खातून एक muslim है और वो रमजान के महीने में रोजा रख कर गुलाल बनाती हैं। तो वहीं जयपुर में गुलाल गोटा की दुकान चलाने वाले एक शख्स ने कहा कि आजकल कई muslim खानदान गुलाल गोटा बनाने में मशगूल हैं। यह हमारी विरासत का हिस्सा है। हम इन छोटी गेंदों को बनाना बहुत पसंद करते हैं। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद सियासी माहौल गर्म है। आम आदमी पार्टी के कारकुन जगह जगह एहतजाज कर रहे हैं।
इस बीच ऑल india muslim जमात के कौमी सदर मौलाना मुफ्ती शहाबुद्दीन रज़वी बरेलवी ने मुसलमानों को एहतजाज से दूर रहने का मशवरा दिया है। मौलाना रिजवी बरेलवी ने जुम्मे को अपने एक बयान में कहा कि दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल की शराब घोटाले में गिरफ्तारी हुई है। सीएम की हिमायत में दिल्ली और उसके अलावा कुछ जगहों पर एहतजाज शुरू हो गया है। इसमें टोपी लगाकर मुसलमान भी हिस्सा ले रहे हैं। मैं ऐसे तमाम मुसलमानों से दरख्वास्त कर रहा हूं कि इस तरह के एहतजाज में हिस्सा ना लें और ऐसे प्रोग्रामों से दूर रहें। मौलाना ने आगे कहा कि इस्लाम मजहब में शराब को हराम और नाजायज़ करार दिया है। इस्लाम ने अपने मानने वालों को शराब पीने, खरीद फरोख्त, हर तरह के इस्तेमाल से बड़ी सख्ती के साथ रोका है। अगर कोई मुसलमान अरविंद केजरीवाल की हिमायत में हो रहे मुजाहिरे में शिरकत करता है तो वो नाजायज़ काम को बढ़ावा देने वाले में शामिल समझा जाएगा। इस एहतजाज में जो मुसलमान हिस्सा लेंगे वो शरीयत की नज़र में मुजरिम होगा, इसलिए ऐसे मुजाहिरे से दूरी इख्तियार करें। बाराबंकी की एमपी एमएलए कोर्ट में माफिया मुख्तार अंसारी के वकील ने उसकी तरफ से एक दरख्वास्त दी। इस दरख्वास्त में मुख्तार की तरफ से कहा गया है कि उसे जेल में खाने में जहरीला मवाद मिलाकर दिया गया है, जिससे उसकी सेहत बिगड़ गई है। मुख्तार अंसारी के वकील ने कोर्ट में मुख्तार की तरफ से दरख्वास्त दी, जिसमें लिखा था कि साहब 19 मार्च की रात मुझे खाने में जहरीला मवाद दिया गया, जिसकी वजह से मेरी तबीयत खराब हो गई। ऐसा लग रहा है कि मेरा दम निकल जाएगा और बहुत घबराहट हो रही है। इससे पहले मेरी सेहत पूरी तरह से ठीक थी। बराए मेहरबानी मेरा सही से डॉक्टरों की टीम बनाकर इलाज करवा दें। मुख्तार अंसारी के वकील ने आगे बताया कि मुख्तार अंसारी की तबीयत ज्यादा बिगड़ गई है, इसलिए वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बांदा जेल से हाजिर नहीं हुए। मुकदमे की अगली तारीख 29 मार्च लगी है। बता दें, फर्जी कागजों के आधार पर रजिस्टर्ड की गई एम्बुलेंस को लेकर दर्ज धोखाधड़ी के केस की बुनियाद पर 24 मार्च 2022 को डीएम ने मुख्तार अंसारी के खिलाफ गैंगस्टर केस को मंजूरी दी थी। इसके बाद 25 मार्च 2022 को उस वक्त के शहर कोतवाल ने मुख्तार अंसारी और उसके 12 दूसरे साथियों के खिलाफ गैंगस्टर का मुकदमा दर्ज कराया था। तो इल्जाम खत दाखिल होने के बाद अब इस मामले का ट्रायल एमपी एमएलए कोर्ट में हो रहा है। रूस की राजधानी मॉस्को के पास क्रॉकस सिटी हॉल में कॉन्सर्ट के दौरान गोलीबारी हुई। हमलावरों ने लोगों पर अंधाधुंध गोलीबारी की। इस हमले में तकरीबन 60 से ज्यादा लोगों की मौत हो गई है, जबकि 100 से ज्यादा लोग घायल हो गए हैं। गोलीबारी के अलावा क्रॉकस कॉन्सर्ट हॉल में कई विस्फोटक हमले भी किए गए, जिससे मॉल के कई हिस्सों में आग लग गई, जिसका धुआं इन तस्वीरों में दूर तक देखा जा सकता है। वहीं मॉस्को में हुए इस दहशत गर्दाना हमले की bharat के पीएम नरेंद्र modi ने मजम्मत की है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट करते हुए पीएम modi ने कहा, हम मॉस्को में हुए दहशत गर्दाना हमले की कड़ी निंदा करते हैं। हमारी हसासियत और दुआएं मुतासरीन के खानदान के साथ हैं। आपको बता दें कि कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले से मालूमात मिल रही है कि इस हमले की जिम्मेदारी दहशतगर्द तंजीम इस्लामिक स्टेट ने ली है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक 3 से 4 बंदूक बरदारों ने कॉन्सर्ट के दौरान लोगों पर फायरिंग शुरू कर दी थी, जिसमें 60 से ज्यादा लोगों की मौत हो गई है। गोलीबारी के बाद कुछ लोग तहखाने की तरफ भागने लगे, जबकि कुछ लोग छत पर जाकर छिपने की कोशिश करने लगे।
बताया ये भी जा रहा है कि हमलावरों ने विस्फोटक का भी इस्तेमाल किया, जिससे हॉल में आग लग गई। दहशतगर्दों ने सैकड़ों लोगों को कैदी भी बना लिया। वहीं रूसी वजारत खारजा ने इस हमले को दहशतगर्दाना हमला बताया है। वजारत खारजा की तर्जुमान मारिया जखारोवा ने इस हमले की मजम्मत की है। उन्होंने कहा, ये एक दहशतगर्दाना हमला है, बैनुल अक़वामी बिरादरी को इस जुर्म की मजम्मत करनी चाहिए। वज़ीर आज़म नरेंद्र modi ने आज अपने भूटान दौरे के दूसरे दिन यहाँ ज्ञान तुस्वेन जेत्सुन पेगा Wangchuck mother and child अस्पताल का इफ्तिताह किया। भूटान के पीएम टोबगे ने नई सहूलियतों से लैस अस्पताल बनाने के लिए पूरी फंडिंग करने के लिए bharat हुकूमत का शुक्रिया अदा किया। ये हिमालय मुल्क के लोगों को वक्फ एक भूटान bharat दोस्तों का प्रोजेक्ट है। भूटान के साथ bharat के रिश्तों को और मजबूत करने के लिए दो दिनों के दौरे पर पहुंचे modi ने भूटान बादशाह जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक से मुलाकात की और पीएम टोबगे से बातचीत की। भूटान के वजीर सेहत ने कहा, वजीर आजम नरेंद्र modi के जरिए इस अस्पताल का इफ्तिताह करना वजारत सेहत और भूटान के सभी लोगों के लिए इज्जत की बात है। अस्पताल में डेढ़ सौ बिस्तर हैं जो भूटान की सभी खवातीन और बच्चों को सुपुर्द है। वहीं भूटान के बादशाह ने जुमे को एक प्रोग्राम में वजीर आजम modi को मुल्क के सबसे बड़े एजाज order of the Druk Gyalpo से सरफराज किया। ये एजाज पाने वाले वो पहले गैर मुल्की रियासत के सरबराह हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने पोस्ट कर भूटान के बादशाह का शुक्रिया अदा किया। दिल्ली शराब घोटाला मामले में सीएम अरविंद केजरीवाल की मुश्किलें बढ़ गई हैं। दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट ने जुमे को आप लीडर को 28 मार्च तक ईडी की हिरासत में भेज दिया है। इससे पहले कोर्ट से एजेंसी ने केजरीवाल की 10 दिनों की रिमांड मांगी थी। ताहम कोर्ट ने छह दिनों की ईडी कस्टडी में आप सरबराह को भेजने का हुक्म दिया। बता दें कि शराब घोटाला मामले में ईडी ने जुमेरात को केजरीवाल से दो घंटे पूछताछ करने के बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया। इसके बाद सीएम को खुसूसी जस्टिस कावेरी बावेजा की बेंच में पेश किया गया। कोर्ट के सामने अपनी दलीलों में ईडी ने इल्जाम लगाया कि दिल्ली के सीएम ताजीरों से रिश्वत मांगने में अहम साजिश और सरगना है। एजेंसी ने आगे दावा किया कि केजरीवाल सीधे तौर पर एक्साइज पॉलिसी बनाने में शामिल थे। केजरीवाल की तरफ से पेश सीनियर वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने रिमांड पिटीशन की मुखालिफत की और कहा कि एजेंसी को गिरफ्तारी को साबित करने की जरूरत है। सिंघवी ने तर्क दिया कि गिरफ्तारी की ताकत और गिरफ्तारी की जरूरत दो अलग-अलग चीजें हैं। आज़ादी के 75 साल की तारीख में ये पहली बार है जब किसी मौजूदा सीएम को गिरफ्तार किया गया है। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद जहां पूरी आम आदमी पार्टी इसे सियासी साजिश बताकर मुखालिफत कर रही है, वहीं इस बीच गिरफ्तारी के बाद पहली बार केजरीवाल की पत्नी सुनीता केजरीवाल ने एक वीडियो मैसेज के जरिए दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल का मैसेज शेयर किया है, जिसमें उन्होंने कहा है, आपके बेटे और आपके भाई अरविंद केजरीवाल जी ने जेल से आपके लिए पैगाम भेजा है।
आपके बेटे और आपके भाई अरविंद केजरीवाल जी ने जेल से आपके लिए संदेश भेजा है।
मेरे प्यारे देशवासियों, मुझे कल गिरफ्तार कर लिया गया। मैं अंदर रहूं या बाहर, हर पल देश की सेवा करता रहूंगा। मेरी ज़िंदगी का एक एक पल देश के लिए समर्पित है। मेरे शरीर का एक एक कतरा देश के लिए है। इस पृथ्वी पर मेरा जीवन ही संघर्ष के लिए हुआ है। आज तक बहुत संघर्ष किए, आगे भी मेरी ज़िंदगी में बड़े-बड़े संघर्ष लिखे हैं। इसीलिए ये गिरफ्तारी मुझे अचंभित नहीं करती।
दिल्ली शराब नीति मामले में दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी को लेकर जर्मनी के तबसीरे पर bharat ने एतराज़ जताया है। bharat के अंदरूनी मामलों में तबसीरे का हवाला देते हुए मरकजी हुकूमत ने सनीचर को जर्मन एम्बेसी के डिप्टी हेड जॉर्ज एंजवीलर को तलब किया था, जिसके बाद जॉर्ज एंजवीलर ने सनीचर को वजारत खारजा के अफसरान से मुलाकात की। इस मामले पर भारतीय वजारत खारजा के तर्जुमान रणधीर जायसवाल ने बयान जारी करते हुए कहा, आज नई दिल्ली में जर्मन मिशन के डिप्टी हेड को बुलाकर हमारे अंदरूनी मामलों पर उनके वजारत खारजा की तरफ से किए गए तबसीरों पर bharat की सख्त मुखालफत से आगाह कराया गया है। वजारत खारजा ने मीटिंग के बाद एक बयान जारी कर कहा, हम इस तरह के तबसीरों को bharat की अदालती अमल में दखलंदाजी और अदलिया की आज़ादी को कमज़ोर करने के तौर पर देखते हैं। आपको बताते चले, केजरीवाल की गिरफ्तारी पर जर्मनी के वजारत खारजा ने तबसीरा करते हुए कहा था कि हमने इसे नोट किया है, bharat एक जमहूरी देश है, हमें उम्मीद है कि अदलिया की आज़ादी और बुनियादी जमहूरी कवानीन से मुतालिक सभी मयारात को इस मामले में भी लागू किया जाएगा। केजरीवाल को न्यूट्रल सुनवाई का पूरा हक है। बीते कई दिनों से इंतखाबी बॉन्ड पर मरकजी वजीर नितिन गडकरी का बड़ा बयान सामने आया है। उन्होंने जुमे को कहा है कि इंतखाबी बॉन्ड स्कीम लाने के पीछे हमारी नीयत अच्छी थी। उन्होंने कहा कि बिना पैसे की सियासी पार्टी चलाना मुमकिन नहीं है। लिहाजा हुकूमत ने 2017 में अच्छे इरादे के साथ इंतखाबी बॉन्ड स्कीम शुरू की थी, जिसे अब सुप्रीम कोर्ट ने गैर आइनी करार दे दिया है। अगर सुप्रीम कोर्ट इस मामले पर कोई और हुक्म देता है तो सभी सियासी दलों को एक साथ बैठकर गौर करने की जरूरत है। बता दें, गडकरी ने गांधीनगर के पास गिफ्ट सिटी में मुनक्किद एक प्रोग्राम में ये तबसीरा किया। उन्होंने कहा कि जब अरुण जेटली मरकजी वजीर खजाना थे, मैं उस चर्चा का हिस्सा था। कोई भी पार्टी रिसोर्सेज के बिना नहीं चल सकती। कुछ मुल्कों में हुकूमत सियासी दलों को फंड देती है, bharat में ऐसी कोई सहूलियत नहीं है। बेंगलुरु के रामेश्वरम कैफे में हुए धमाके में शामिल शख्स की पहचान एनआईए ने कर ली है। मुजरिम का नाम मुसाबिर हुसैन शाजिब है, जो कि कर्नाटक के तीर्थहल्ली जिले के शिवमोगा का रहने वाला है और उसके साथ उसका साथी भी पकड़ा गया है। धमाके के बाद से ही पुलिस और खुफिया निज़ाम के अफसरान मुजरिम को तलाश रहे थे। पुलिस न सिर्फ सीसीटीवी फुटेज खंगाल रही थी बल्कि लोगों से पूछताछ भी कर रही थी।
एनआईए ने शाजिब के साथी का नाम अब्दुल मतीन ताहा बताया है। ताहा तमिलनाडु पुलिस के अफसर के विल्सन के कत्ल के लिए वांटेड भी था और चेन्नई में शाजिब के साथ धमाकों के मंसूबों को अंजाम देने के लिए साजिश रच रहा था। एनआईए के मुताबिक शाजिब और ताहा दोनों ही आईएसआईएस मॉड्यूल का हिस्सा थे। दोनों लंबे वक्त से किसी बड़े हमले की फिराक में थे। bjp मणिपुर, मेघालय और नागालैंड में लोकसभा इंतखाबात के लिए उम्मीदवार नहीं उतारेगी। bjp ने अपने उम्मीदवार न उतार के मकामी पार्टियों का साथ देने का फैसला किया है। इन तीनों सूबों की पांच सीटों पर 19 अप्रैल को वोटिंग होनी है। bjp के लीडर संबित पात्रा ने बताया कि bjp मेघालय में सत्ता में काबिज नेशनल पीपल्स पार्टी का साथ देगी। इसके अलावा bjp अपने दोनों सीटों शिलोंग और तुरा पर एनपीपी उम्मीदवारों की हिमायत करेगी। मेघालय में शिलोंग और तुरा दोनों सीटों से इंतखाबात लड़ने के लिए छह उम्मीदवारों ने दरख्वास्त दी है, जिनमें मरकजी वजीर ए एल हैक भी शामिल हैं। वहीं मिजोरम की सत्ता नशीन पार्टी जोरम पीपल्स मूवमेंट ने कहा कि उसने अभी तक ये फैसला नहीं लिया है कि उनको bjp के रहबरी वाली एनडीए में जाना है या congress की india में। राज्यसभा इंतखाबात में क्रॉस वोटिंग करने वाले और नाअहल ठहराए गए हिमाचल प्रदेश के छह congress एमएलए bjp में शामिल हो गए हैं। इनके अलावा हिमाचल प्रदेश के तीन आजाद एमएलए ने भी bjp का दामन थाम लिया है। bjp में शामिल होने वालों में congress के सुधीर शर्मा, रवि ठाकुर, राजेंद्र सिंह राणा, चैतन्य शर्मा, देवेंद्र भुट्टो, इंद्रदत्त लखनपाल शामिल हैं। पिछले महीने वजीर आला सुखविंदर सिंह सुक्खू के रहबरी वाली हिमाचल प्रदेश की congress हुकूमत राज्यसभा के इंतखाबात bjp से हार गई थी। राज्यसभा इंतखाबात में congress के छह एमएलए ने पार्टी से अलग रुख अपनाते हुए bjp की उम्मीदवार के लिए वोटिंग की थी। इंतखाबात में हुए क्रॉस वोटिंग के बाद सुक्खू हुकूमत पर सवालिया निशान लग गए थे। ऐसी अफवाहें उड़ी थी कि सुक्खू हुकूमत गिर सकती है। congress के छह विधायकों के नाअहल होने के बाद अब अड़सठ सीटों वाली हिमाचल प्रदेश असेंबली में congress के एमएलए उनतालीस से कम होकर तैंतीस रह गए हैं। bjp के 25 एमएलए हैं। गुजरात में जहां एक तरफ bjp लगातार तीसरी बार लोकसभा की सभी 25 सीटें जीतने का दावा कर रही है, वहीं दूसरी तरफ खबर यह है कि वडोदरा से bjp की पार्लिमानी मेंबर रंजन बेन भट्ट ने लोकसभा इंतखाबात लड़ने से इनकार कर दिया है। उनके अलावा साबरकांठा लोकसभा सीट से bjp उम्मीदवार भीकाजी दुधाजी ठाकुर ने भी इंतखाबी मैदान में उतरने से इनकार कर दिया है। आपको बता दें, रंजन बेन भट्ट ने सोशल मीडिया मंच एक्स पर लिखा है कि वो जाती वजूहात के चलते 2024 लोकसभा इंतखाबात नहीं लड़ेंगी। बता दें, वडोदरा से तीसरी बार टिकट मिलने पर रंजन बेन की मकामी सतह पर काफी मुखालिफत हुई थी। कौमी खवातीन मोर्चा में नायब सदर रही ज्योति पांड्या ने खुली मुखालिफत की थी। तब पार्टी ने उनके खिलाफ कार्रवाई करते हुए मुअत्तल कर दिया था। पंजाब के संगरूर में जहरीली शराब पीने से मरने वालों की तादाद 21 हो गई है। पंजाब हुकूमत से जुड़े एक एहलकार ने बताया कि अस्पताल में एथेनॉल केमिकल के शिकार मरीज लगातार दम तोड़ रहे हैं। बीते दिनों संगरूर में जहरीली शराब पीने के बाद अलग अलग अस्पतालों में करीब 40 लोगों की भर्ती कराई गई। पटियाला राजेंद्र अस्पताल में 10, संगरूर अस्पताल में 6 लोगों का इलाज अभी भी चल रहा है। पंजाब पुलिस के आला अफसर अर्पित शुक्ला ने बताया कि पुलिस को जैसे हादसे की इत्तला मिली कि कई लोग बीमार पड़े हैं, तुरंत मकामी अफसर और पुलिस की टीमें गांव पहुंची और नशे में चूर लोगों को तुरंत अस्पताल ले जाया गया। ताहम पुलिस की कोशिशों के बावजूद कई लोगों को बचाया नहीं जा सका और उनकी मौत हो गई। नाजरीन, मुल्क की बात में आज के लिए बस इतना ही। आप देखते रहें Tehzeeb TV. मुझे दीजिए इजाजत। आदाब।